बना के दिखाऊंगा कि कितने पैटर्न पे। तो इसके अंदर देखोगे पहला जो पैटर्न था क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल, दूसरा कैपिटल गेन आ गया, उसके बाद एनपीवी आ गया। अब एनपीवी में पहले एक ही मशीन से काम चल रहा था, फिर एक पुरानी मशीन बेचा, नई मशीनरी आ गया, लेकिन उसमें क्या था, पुरानी मशीनरी भाई बैलेंस शीट में ही नहीं था। अब जो करेंगे दो मशीनरी होंगी और एक मशीनरी नई जो हम रिप्लेस करेंगे और जो पुरानी मशीनरी होगी वो बैलेंस शीट के अंदर भी होगा। अब कहानी ये है, यानी सर आपके पास मैं मशीनरी की बात करूं तो एक आपके पास ओल्ड मशीनरी होगा और एक आपके पास न्यू मशीनरी होगा। हम ओल्ड मशीनरी को क्यों बदलना चाहते हैं, रीजन यहां पे आपका मेंटेनेंस, मेंटेनेंस आपका हाई होता जाता है जैसे जैसे पुराना होगा। और क्यों बदलोगे सर, लेबर, लेबर भी हाई हो जाएगा, क्या पता ओल्ड टेक्नोलॉजी पे हो, न्यू मशीनरी में लेबर ही ना लग रहा हो। नंबर तीन, प्रोडक्शन, प्रोडक्शन आपका लो होगा कंपेयर टू न्यू टेक्नोलॉजी। तो ये कुछ रीजन है जिसकी वजह से हम नई मशीनरी को रिप्लेस कर देते हैं और नई मशीनरी में यही सारा फायदा मिलेगा। बस यहाँ पे एक प्रॉब्लम ये है कि इनका कॉस्ट थोड़ा सा हाई होगा, इसका कॉस्ट ना थोड़ा सा हाई रहता है, समझे। तो सर अब हमें जब कंपैरिजन करना हो तो हम क्या करेंगे, जैसे ये मशीनरी को बेचेंगे आज की डेट पे तो दो लाख का, और इस मशीनरी को अगर हम खरीदते हैं तो पांच लाख का, तो अल्टीमेटली मेरे पॉकेट से निकलेगा तीन लाख। तो हमने डिफरेंस लिया, तीन लाख रुपए निकलेंगे मेरे पॉकेट से। तो सेम यहां पे अगर रॉ मटेरियल की बात कर, रॉ मटेरियल या मैं बताऊं यहां पे लेबर की बात करें तो लगता था पांच हजार, यहां पे लेबर लगेगा मान लेते हैं दो हजार, तो इसका मतलब आप तीन हजार आपने सेविंग कर लिया, और जो तीन हजार रुपए आप सेविंग कर रहे हो that is also part of income, वो भी तो इनकम का ही पार्ट है आपका। मान लेते हैं यहां पे डेप्रीशिएशन लगता था पांच हजार और यहां पे हो सकता है पॉसिबली कितना हो जाए सात हजार, तो दो हजार रुपए का आपका खर्चा बढ़ गया। यानी अब हमारे पास एक पुरानी मशीन होगी, एक नई मशीन, नई मशीन को हम बदलेंगे तो हमारे कुछ खर्चे बचेंगे। अब आपको सेल्स नहीं देगा ये, सेल्स नहीं देगा, बस ये बताएगा कि इस मशीनरी का क्या खर्चा था और इस मशीनरी पे अब कितना खर्चा होगा। तो दोनों के बीच में जो पैसा बचेगा उसको बोलेंगे सेविंग, और दोनों के डिफरेंस लेके जो पैसा निकालते हैं उसको बोलते हैं इंक्रीमेंटल सेविंग। यानी अब जो हम काम करेंगे सारा इंक्रीमेंटल पे, डेप्रीशिएशन इंक्रीमेंटल, खर्चा इंक्रीमेंटल, या फिर आपका कोई रेवेन्यू का पार्ट हो रहा हो, ऐसा बोला जा सकता है कि यहाँ पे प्रोडक्शन हम 1000 यूनिट करते थे, यहाँ पे 1500 यूनिट, जिसकी वजह से हमारा प्रॉफिट 5000 रुपए बढ़ गया, तो ये क्या है, इंक्रीमेंटल। तो इसी बेसिस पे एक क्वेश्चन देखते हैं हम। पहले मैंने थोड़ा सा आइडिया दे दिया कि अब हमारे क्वेश्चन किस टाइप के आएंगे, और हाईली इसी टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। देखो अगर आपको एनपीवी आ गया ना तो बाकी के और भी टेक्निक्स है, आईआरआर है या पेबैक पीरियड है, चाहे एआरआर है, और भी दो तीन टेक्निक। अगर ये आ गया तो वो एक दिन का काम है। काफ़ी बच्चे सोच रहे होंगे सर अभी तो आईआरआर भी रहता है, अभी तो पेबैक पीरियड भी नहीं कराया, अभी तो एआरआर भी नहीं कराया, तो ये सारी एक दिन का काम है। अगर आपको इनफ्लो निकालना आ गया, क्योंकि अभी तक क्वेश्चन में देख रहे होगे सर प्रेजेंट वैल्यू निकालना not a big challenge. अगर आपको इनफ्लो पता चल जाता है ना तो रेट से मल्टीप्लाई करके तो निकाल लेते हो आप। मेन हमें इनफ्लो निकालना होता है, चैलेंजिंग। अब सर यहां पे ऐसा भी हो सकता है कि सर पहले साल में लेबर नहीं लग रहा, दूसरे साल से लेबर लगाना पड़ रहा है, ये मशीन पुरानी हो, जितनी ज्यादा होती जाएगी उतना लेबर लगता रहेगा, ठीक है। तो चलिए हम पहले क्वेश्चन को समझेंगे, क्योंकि सारे क्वेश्चन समझने वाले होंगे। और लास्ट क्लास की मैं बात करूं तो शायद क्लास नोट्स नहीं मिला होगा, तो सभी बच्चे वीडियो में तो पूरा है, तो वीडियो को पॉज करके नोटिंग जरूर करें लास्ट वाली क्लास। तो कहता है कि Able Electronic is a considering a proposal replace a machine which brought, जो कि खरीदा गया था थ्री ईयर एगो, और खरीदा गया था सर दस लाख का। यानी कहना चाहता है सर एक ओल्ड मशीनरी तीन साल पहले हमने दस लाख रुपए का खरीदा था, ये पुरानी बातें चल रही है। It has remaining life five year, और सर तीन साल पहले खरीदा था, इसका अब भी लाइफ बचा हुआ है, remaining life that is five year. इसका मतलब इसका टोटल लाइफ अगर मैं पूछूं, वैसे अभी यूज नहीं होना, टोटल लाइफ अगर पूछूं तो आठ साल होगा। सर तीन साल पहले खरीदे, बचे पांच, तो कितने लाइफ रहा होगा इसका, आठ साल।
आगे कहता है which it have no salvage value. इसका मतलब सर जब पांच साल बाद इसे बेचा जाएगा तो आपको कुछ नहीं मिलेगा। But if it sold now, अगर हम अभी बेच दें तो अभी जाके बेच दे तो सर हमें मिल जाएगा मार्केट में छह लाख रुपए। Its maintenance cost expected to increase by five thousand per annum. कहता है कि इसका maintenance cost is expected to increase by five thousand per annum from the six year. हर साल पांच है पचास है पचास है, हर साल पचास हजार का खर्चा बढ़ जाएगा हर साल का मेंटेनेंस को। लेकिन पहले साल नहीं, दूसरे साल नहीं, तीसरे। अब मशीनरी की मैं लाइफ बोलूं, एक दो तीन पहले खरीदा, चार पांच छः सात आठ, तो कहता है जैसे सिक्स ईयर में जाओगे, इट्स मतलब इसी की बात कर रहा है, its maintenance cost expected to increase by five thousand sorry fifty thousand per annum हर साल का, और the six year of its installation, जब हम छठे साल में from year of its installation six year तक बढ़ेगा, और जिस दिन हमने इंस्टॉलेशन किया है उस दिन से। पहले सेंटेंस पढ़ लीजिए, दोबारा मैं रिपीट कर देता हूं क्या कहता है सर, आपके सामने क्वेश्चन है। कहता है its maintenance cost expected to increase by fifty thousand per annum from the six year of its installation. आगे देखते हैं, a new more efficient machine is available for rupees fifteen lakh. कहता है भैया एक इससे भी एफिशिएंट मशीनरी है। सर अब एफिशिएंट की डेफिनेशन क्या है? लेबर कॉस्ट कम हो जाए, मेंटेनेंस कॉस्ट कम हो जाए, प्रोडक्शन बढ़ा दे, उसी को एफिशिएंट मशीन बोलते हैं। तो एक न्यू मशीनरी अगर हम खरीदें आज, तो सर न्यू मशीनरी मिलेगा हमें। अब अगर आज की डेट पे खरीदते हैं तो हमें पंद्रह लाख पेमेंट नहीं करना, हमें कितना पेमेंट करना होगा अल्टीमेटली देखा जाए तो छह लाख का तो बिक ही जाएगा सर। चलिए आगे बढ़ते जाते हैं। A new machinery able fifteen lakh, this machine can be sold. कहते हैं कि more efficient machine available fifteen lakh, this machine can be sold after completion of its five year. यानी सर एक मशीनरी जो है ना ये पंद्रह लाख का मिल रहा है, लेकिन पांच साल के बाद इसे बेच देंगे और छह लाख का बेच देंगे कितने साल बाद?
पाँच साल के बाद। This new machine will be lead increase productivity को बढ़ाएगा there by increasing a revenue by, और जैसे ही प्रोडक्टिविटी बढ़ेगा तो डेढ़ लाख रुपए साल का इससे रेवेन्यू भी होगा। यानी देखो सर, हम यहाँ पे तीन साल बीत गए, हम यहाँ खड़े हैं, यहाँ से आगे पाँच सालों की बात करनी है हमें, समझ रहे हो बात को। तीन साल तो निकल गए पुरानी मशीन की, अब चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, कितने हो गए? पाँच साल। इसके आगे की पाँच साल, इस साल ही हम नई मशीन को लेंगे और नई मशीन लेने के बाद इसी साल से हमारा फोर्थ ईयर कह लो या फिर कैलकुलेशन के पर्पस के लिए फर्स्ट ईयर कह लो, इसी साल से हमारा रेवेन्यू बढ़ने लग जाएगा डेढ़ लाख से। It also reduce the operating cost by, sir ये भी फायदा है, खर्चा कम हो जाना, यानी अल्टीमेटली नई मशीन लगाते ही एक तो डेढ़ लाख रुपए की ये इनकम आ जाएगी, एक लाख रुपए का खर्चा कम होना भी इनकम ही होता है, तो ढाई लाख रुपए की टोटल इनकम जनरेट होना चालू हो जाएगा। The company tax rate fifty percent है कंपनी का tax, and cost of capital ten percent है। It use straight line method for the purpose of depreciation. Advise the company about the replacement. बताइए कंपनी से रिप्लेस करे या फिर ना करे। What will be the your decision expected salvage value of the new machinery. अगर न्यू मशीनरी का साल्वेज वैल्यू दो लाख रुपए कर दिया जाए तो क्या आपके फैसले पे कोई फर्क पड़ेगा या नहीं पड़ेगा? तो सिंपल सी बात है सर, जो भी हमारा अगर एनपीवी पॉजिटिव आता है, चाहे दो लाख पे चाहे छह लाख पे, जिस पे भी एनपीवी पॉजिटिव आएगा तो हम एक्सेप्ट कर लेंगे। अगर मान लो दो लाख पे फिर हमने कैलकुलेशन किया और एनपीवी क्या आ जाए, नेगेटिव आ जाए, तो हम रिजेक्ट कर देंगे। कहानी एक ही है। पहले एक बार आप क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन में कोई डाउट? बच्चे कह रहे हैं क्वेश्चन अपलोड, क्वेश्चन टेन ईयर के अंदर आपके अवेलेबल है, चलिए मैं कल अपलोड कराता हूँ। क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन क्लियर है आपको? मैं एक बार दोबारा फटाफट से कंक्लूड कर दूं क्वेश्चन, दोबारा से समझा दूं। देखिए क्योंकि क्वेश्चन मेन समझना है, फिर देखो अगर समझ में आ गया बड़ी जल्दी जल्दी निपटा देंगे, कोई फर्क नहीं पड़ना, जल्दी जल्दी कर भी सकते हैं। चलिए, मेरा हाईलाइटर कैसा चलता है ये, बेकार है।
मैं इसे फिर से मिटा के और फिर दोबारा एक बार क्वेश्चन समझा दूंगा। मैंने कहा सर ज़्यादा पैटर्न नहीं है, एक दो पैटर्न और बचे हैं बस, खत्म होते फिर चैप्टर को भी बहुत जल्दी जल्दी फिर होमवर्क में मिलना चालू हो जाएगा। कहता है एक Able Electronic is considering proposal to replace, एक कंपनी है जो सोच रही है, प्रपोजल किसी ने दिया कि भैया मशीनरी बदल लो, और तीन साल पहले खरीदा गया था और कितने का खरीदा गया था, दस लाख का। It has the remaining life पाँच साल, यानी इस मशीनरी की टोटल लाइफ रही होगी आठ साल। After which no salvage value, sir zero का बिकेगा ये। But if they sold now, अभी अगर हम इसे बेच दे तो बिक जाएगा कितने का, छह लाख, छह लाख रुपए का। Its maintenance cost expected to be increase fifty thousand per annum from the six year its installation. यानी सर छठे साल की बात करूं ना तो एक दो तीन चार पांच छह, छठे अगर मैं पुरानी मशीन रखूंगा ना तो छठे साल मेरा एक खर्चा आएगा हर साल, हर साल पचास हजार खर्चा आएगा, छठे सातवें आठवें, आठवें के बाद तो मशीन की जिंदगी नहीं बची तो फिर कहां से खर्चा आएगा। तो एक चीज मुझे बताना, जब नई मशीनरी लगाएंगे, ये तो पुरानी मशीनरी पे खर्चा हो रहा है, तो क्या नई मशीनरी पे भी ये खर्चा रहेगा? तो जवाब है नहीं होगा। ये पुरानी मशीन का है तो क्या नई मशीनरी पे भी छठे साल में खर्चा होगा? छठे साल की बात कर रहे हो ना, और लॉजिकली देखा जाए ना तो कुछ बच्चे ईयर में उलझ जाएंगे। तो मैं इसको एक काम करता हूं, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल और पांच साल। पास्ट को तो कंपेयर ही नहीं किया जा सकता ना, जो बीत गया सो बीत गया। तो यानी नई मशीनरी में देखे जाए इस साल हमारा सेविंग है, नई मशीनरी लगा लिया, मान लो नई मशीनरी लग गया जी, न्यू मशीनरी लग गया, नई मशीनरी लगाते ही हमारी सेविंग डेढ़ लाख की, फिर से ऑपरेटिंग कॉस्ट बचा एक लाख, ढाई लाख की सेविंग, फिर आगे गए फिर ढाई लाख का सेविंग, उसके आगे गए तो ढाई लाख सेविंग और एक खर्चा और कम हुआ, जो क्वेश्चन बता नहीं रहा लेकिन आपको समझना है। तो यहां पे सेविंग पता है कितना हो जाएगा, कैसे सर तीन लाख, एक लाख, क्वेश्चन खुद कह रहा था डेढ़ लाख ये वाला रेवेन्यू होगा और सर एक लाख रुपए का एक्सपेंस रिड्यूस होगा, नई मशीन आने के वजह से ये एक्सपेंस भी तो हमारा खत्म हो जाएगा। तो कब होगा हमारा, रूल के हिसाब से सिक्स ईयर, लेकिन हमारे हिसाब से थर्ड ईयर, नई मशीन के हिसाब से थर्ड ईयर और पुरानी के हिसाब से सिक्स ईयर। क्यों? मैं ये सेंटेंस ही तो समझाना चाहता हूं। कहता है the six year of its installation, तो सिक्स ईयर से होगा और न्यू मशीनरी मोर एफिशिएंट है, इट्स अवेलेबल पंद्रह लाख का होगा, इसको आप मार्केट में बेच दे तो जी छह लाख का बिक जाएगा after completion five year, life ही पांच साल है। The new machine will be lead increase the productive, the increase revenue by डेढ़ लाख रुपए, it's also reduce the operating expense एक लाख रुपए, the company rate tax fifty percent and all, और डेप्रीशिएशन लगेगा सर।
S L M depreciation कौन सा है? एस एल एम पहले क्वेश्चन बताइए, समझ में आया नहीं आया? कुछ बच्चे कह रहे हैं क्वेश्चन थोड़ा सा कट रहा है तो ठीक है सर, ये देख लीजिए, अब आ जाएगा। पहले क्वेश्चन बताइए, समझ में आए नहीं आए? मैं सिंपल जानना चाहता हूँ, कमेंट में भी जवाब दीजिए और आप जितने बच्चे, पहले साल की मेरी इनकम दो जगह से, पहले साल मेरी इनकम कितनी होगी बताइए? पहले साल, पहले साल मतलब नए वाले के हिसाब से, पहले साल इनकम कितनी होगी? ढाई लाख रुपए का। कैसे होगा ढाई लाख रुपए का इनकम? डेढ़ लाख सेविंग और एक लाख ऑपरेटिंग कॉस्ट में कम, तो टोटल ढाई लाख। दूसरे साल क्या होगा सेविंग? अगेन 2.5 लाख। तीसरे साल सेविंग क्या होगा? तीन लाख रुपए। तीसरे साल सेविंग क्या होगा हमारा? तीन लाख रुपए। चौथे साल क्या सेविंग होगा हमारा? तीन लाख, यानी चौथे साल भी। और पांचवें साल में सेविंग, इतनी बात समझ में आ रही है? ठीक है, अब आ जाओ डेप्रीशिएशन पे एक बार कर लेते हैं। सर पुरानी वाली मशीनरी का डेप अगर मैं आपसे पूछूँ, कौन बच्चा बताएगा ओल्ड वाली मशीनरी का डेप? ओल्ड वाले का डेप कौन बताएगा और न्यू वाले का डेप आपके ऊपर छोड़ा जा रहा है ये। पुराने और नए वाले का दोनों का डेप बता दीजिए, नए वाले का भी डेप बता दीजिए और पुराने वाले का भी डेप बता दीजिए कि कितना डेप्रीशिएशन होगा। ओल्ड का कितना है? लाइव में जितने बच्चे हैं वो भी बताएँ, हट जाए आगे से, ये लीजिए, नहीं दिख तो रहा है डेप। सचिन ने कहा सर ओल्ड का होगा एक पच्चीस। आप बताते हैं कितने ऑफलाइन वाले बच्चे? ऑफलाइन वाले बच्चे भी बता रहे हैं एक पच्चीस, कुछ बच्चे इधर उधर देख रहे हैं। प्रीति आप बताओ, कैलकुलेटर निकाल रहे हो आप, बताओ अंजलि कैसे होगा, आप बता दो एक पच्चीस। फिफ्टी लाख, हाँ हाँ इधर लिखते हैं, आप जो जो बोलेंगे लिखेंगे हम, बताइए। नहीं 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 नहीं, पहले एक एक करके अमाउंट बताइए आप। पंद्रह लाख, ठीक है, हाँ नहीं लिख दिया पंद्रह लाख, कॉस्ट माइनस सिक्स लाख करूँ, चलिए जी बहुत बढ़िया। लाइफ फाइव ईयर, कौन से कैलकुलेटर पे निकाला एक पच्चीस? तो बिल्कुल। तो सर पुरानी मशीनरी का जो मशीनरी का था सर दस लाख था और दस लाख साल्वेज वैल्यू है नहीं आठ, तो वन पॉइंट पच्चीस, और नई मशीनरी का होगा सर पंद्रह लाख माइनस में छह लाख डिवाइडेड बाय पांच, that is एक लाख अस्सी हजार। थोड़ा हौच पोच हो गया, वैसे भी मैं मिटा दूंगा अभी, चलो नहीं रहने देते। इसका आ गया सर हमारा एक लाख। देखो अब क्वेश्चन में क्या कहता है, रेवेन्यू बढ़ जाएगा यानी इंक्रीमेंटल की बात कर रहा है। क्वेश्चन में कहता है ऑपरेटिंग एक्सपेंस घट जाएगा, यानी ये भी इंक्रीमेंटल की बात कर रहा है। हमने पचास हजार का वो भी इंक्रीमेंटल की बात कर लिया, नई मशीन में जीरो और पहले पचास, तो डेप्रीसिएशन भी तो इंक्रीमेंटल पे ही काम करेगा हमारा। तो डेप्रीसिएशन में कितना इंक्रीमेंटल होगा नई मशीनरी लाने के बाद, बताइए कितने?
एक अस्सी का ही होगा ना, एक पच्चीस का लग रहा है, एक अस्सी और बढ़ गया।
पचपन।
फिफ्टी फाइव। डिफरेंस, इंक्रीमेंटल मतलब समझो डिफरेंस, इंक्रीमेंटल मतलब डिफरेंस। तो पहले लगा करता था एक पच्चीस, अब एक अस्सी, तो हमारा डेप्रीसिएशन यानी खर्चा बढ़ जाएगा।
पुरानी का
मतलब हमारा अभी बता, अभी बताएंगे, यानी पचपन हजार रुपये अभी बता दूंगा। चलिए अब इस क्वेश्चन को हमने पूरा समझ लिया। अब इस क्वेश्चन का इनफ्लो वाला काम कर लेते हैं पहले हम फटाफट से। और इनफ्लो जल्दी जल्दी कितने साल का, आप देखो हर साल का इनफ्लो क्या रहने वाला है, सेम या अलग अलग, क्योंकि पहले साल कुछ है, दूसरे साल कुछ और है, तीसरे बदल गया, तो हमें पांच सालों का बनाना पड़ेगा ना। सेम तो मैं अलग अलग ही करूंगा, बच्चे हर किस्म के हैं। एक साल, दो साल, तीन, चार और पांच।
चलिए year one two three four five, board पे ध्यान दीजिए, बिल्कुल न्यू के हिसाब से। तो सबसे पहला सेविंग, सेविंग एक एक करके लिखेंगे, सारा डिटेल में लिखना है, बोर्ड पे ध्यान दीजिए। और ऑपरेटिंग कॉस्ट का सेविंग, ऑपरेटिंग कॉस्ट से भी पैसा बचेगा एक लाख। और सर और क्या खर्चा था, खर्चे का नाम क्या था एक जो पचास हजार वाला था, मेंटेनेंस चार्ज भी बचेगा। लेकिन मेंटेनेंस चार्ज पहले दूसरे यानी छठे साल की बात कर रहे हैं, तो तीन पीछे, तो छठे साल से होगा, तो यानी यहां से स्टार्ट होगा, ये पचास हजार बचना चालू होगा। ये तो सर हम बात करें तो टोटल इनकम हो जाएगी नई मशीनरी को लगाने के बाद पहले साल में ढाई लाख, ढाई लाख, तीन लाख, तीन लाख और तीन लाख। पहले आप इसमें बताइए जो इनकम होगा, सेविंग होगा, टोटल हमारा ये होने वाले हैं नई मशीनरी से। किसी को इसमें दिक्कत, किसी को इसमें प्रॉब्लम नहीं। अब खर्चा भी बढ़ेगा तो लेस कर दें इसमें से खर्चा, डेप्रीशिएशन, और डेप्रीशिएशन कौन सा, इंक्रीज वाला। तो सर इंक्रीज वाला डेप्रीशिएशन होगा 55, पीछे मैंने लिख दिया था। अब जिसको डेप्रीशिएशन 55 समझ में नहीं आया उसके लिए मैं दोबारा लिखूंगा। सबसे पहले ओल्ड वाले का डेप्रीशिएशन देख लीजिए सर। ओल्ड वाले का डेप्रीशिएशन आठ लाख का मशी-, दस लाख रुपए का मशीनरी था और आठ साल चलेगा और नो साल्वेज वैल्यू, तो बस आप इसको सॉल्व करेंगे तो 1.25 आ गया, that is एक लाख पच्चीस हजार। नए वाले की बात करें सर तो नए वाले में दो कहानी छुपी हुई है। नए वाले के अंदर बात करते हैं, नए वाले के अंदर हमारा पंद्रह लाख रुपए का मशीनरी है और छह लाख रुपए का और डिवाइडेड बाय इसकी लाइफ पाँच साल है, जो कि आता है एक लाख। तो सर पहले एक पच्चीस और एक अस्सी तो देखा जाए तो सर पचपन हज़ार रुपये का इंक्रीमेंट लग गया और वो पचपन हज़ार लिख दिया मैंने। सर अब हमारा नेट प्रॉफिट देखा जाए आफ्टर डेप्रीशिएशन, जिसको मैं ई बी I T या ई सॉरी ई बी टी कह देते हैं, माइनस करेंगे क्या आएगा 190, ये भी 190 और ये दो लाख और ये भी और ये भी दो लाख। कोई समस्या समझ में आ रहा है? अब माइनस क्या करते हैं इसके बाद हम क्वेश्चन में कितने परसेंट टैक्स है, फिफ्टी है ना, चलिए निकाल लो फिफ्टी परसेंट हर किसी का।
एक बाईस पाँच सौ
सर माइनस करने के बाद फिफ्टी परसेंट है तो यही बच जाएगा, बिल्कुल सही। और वापस इनफ्लो के लिए क्या करेंगे, डेप्रीशिएशन को प्लस, तो कितने सर इसको सॉल्व कर लें अगर तो क्या आ रहा है बताइए, इसको ऊपर कर देते हैं, ऊपर जगह है। एक बावन, one fifty two five hundred, one fifty two, अच्छा वन डबल। कितने बच्चों को डाउट है यहाँ तक, समझ में आ गया? सर इंक्रीमेंटल क्यों लिया, अब बच्चे पूछ रहे हैं इंक्रीमेंटल क्यों लिया, बहुत बच्चे ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं तो उसका जवाब अभी दे देते हैं। सर मशीनरी हम टर्मिनल आउटफ्लो निकाल देते हैं यहाँ पे, समझ में आ जाएगा। टर्मिनल आउटफ्लो आपसे अगर पूछा जाए ना टर्मिनल आउटफ्लो तो झट से आप बता सकते हो। सर आपने मशीन खरीदा मशीनरी खरीदा सर आपने पंद्रह लाख रुपए का, है ना, और मशीनरी आपने तीसरे साल ही बदल दिया, तो पुरानी मशीनरी से भी कुछ पैसे रिकवर हुए हैं, तो माइनस कर देते हैं हम यहां से ओल्ड मशीनरी, तो कितने रुपए, छह लाख। अल्टीमेटली आपका आउटफ्लो जो है वो है, अब बताओ ये आउटफ्लो इंक्रीमेंटल है या फिर एक्चुअल है? इंक्रीमेंटल ही हो गया ना, एक्स्ट्रा कितना गया। तो जब सर आउटफ्लो एक्स्ट्रा ले रहे हो आप, तो सारे इनफ्लो भी तो एक्स्ट्रा वाला ही चलेगा। आप ऐसे थोड़ी कह सकते हो कि सर पंद्रह लाख रुपए का हमारा पैसा गया और इतने पैसे आ गए, फिर गलत होगा। ये भी सब जितना बढ़ के हमारे पॉकेट में पैसा आ रहा है, और ये भी जो गया हमारे पॉकेट से वो भी तो इंक्रीमेंटल है, तो दोनों को इंक्रीमेंटल इनफ्लो भी लिया और इंक्रीमेंटल आउटफ्लो भी ले लिया हमने। बताइए पहले यहां तक समझ में आई बात? कुछ बच्चे पूछ रहे थे इंक्रीमेंटल का, तो मैंने बता दिया इंक्रीमेंटल का। आपको ठंड लग रही है? जब बच्चे आते हैं ना क्लास में तो पंखे में लटक जाते हैं और थोड़ी देर बाद बोलते हो कि कूलिंग हो रही है। बताइए पहले यहां तक देखिए, कोई दिक्कत? नेहा आपका डाउट था इंक्रीमेंटल क्यों हुआ, क्लियर हो गया होगा होपफुली, नहीं होगा तो फिर देखते हैं। अब हमें निकालना है एनपीवी। क्वेश्चन था मशीनरी खरीदे के ना खरीदे, और क्वेश्चन में अगर मशीनरी खरीदना है कि नहीं खरीदना, एक ही तरीका है बताने का, और एक तरीका क्या है कि सर इंक्रीमेंट एनपीवी क्या आ रहा है। एक तरीका ये है कि सर एनपीवी क्या आ रहा है, तो एनपीवी के लिए मुझे हर साल का पीवी फैक्टर निकालना होगा, एनईटी निकाल नहीं सकते, हर साल का इनकम सेम है नहीं। तो अगले पेज पे चलते हैं, हम ईयर काउंट कर लेते हैं यहाँ, और वैसे देखा जाए तो मैं यहाँ भी कर सकता हूँ, आपको भी बता देता हूँ कैसे करा जाएगा इस पेज पे भी। हमारा सारा ईयर तो दे ही रखा है, नहीं सारे ईयर पता है हमें। अब देखिए अलग से करना है तो अलग से कर लीजिए, यहां करना है मैं यहां लिख देता हूं पीवीएफ, P V F, F factor PV present value किसका सर? दस परसेंट का। तो पहले साल का पीवीएफ क्या होता है? Zero point nine zero nine. दूसरे साल का क्या होता है? Zero point eight six eight two six. तीसरे का होता है जीरो पॉइंट सेवन, और वही वाला जो कैलकुलेटर पे सिखाया है इतनी बार सिक्स एट और जीरो पॉइंट। सर इसको मल्टीप्लाई करोगे तो पी, पी भी निकल जाएगा, इसको मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा? प्रेजेंट वैल्यू आ जाएगा। अभी थोड़ा ऊपर करने दो, बताइए क्या आया पहले का पीवी? एक पीवी इनफ्लो है ये, पीवी इनफ्लो आपने बताया सर एक छह सौ, दूसरे का एक पच्चीस नौ सौ, तीसरे का करते जाइए भाई आप सभी भी करिए,
एक तैंतीस तीन सौ दो।
एक पैंतीस
एक
one thirty three three zero two दो सौ बत्तीस
Double one double zero five
double one double zero five. पांचवें साल में एक और इनफ्लो आने वाला है, that is a salvage value, जिसे हम बोलते हैं टर्मिनल इनफ्लो। तो मैं यहाँ टर्मिनल इनफ्लो भी निकाल देता हूँ, है कि नहीं सर? टर्मिनल इनफ्लो जो होगा वो आएगा मेरा फिफ्थ ईयर में, that is six lakh, और इसका पीवीएफ फैक्टर होगा zero point six two zero. Multiply करके बता दीजिए इनफ्लो का अमाउंट,
तीन लाख बहत्तर हजार।
three seven two three lakh seventy
three lakh seventy two. अब बताता हूं हमें निकालना है एनपीवी। एनपीवी क्या होता है? सारा इनफ्लो को जोड़ लीजिए और आउटफ्लो को माइनस कर दीजिए, पॉजिटिव नेगेटिव देख लीजिए। सारा इनफ्लो जोड़ने का मतलब ये, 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 ये और ये और प्लस इनको जोड़ लेंगे, देखेंगे कितना हो रहा है और आउटफ्लो हमारे पास कितना पड़ा हुआ है, नौ लाख। दोनों में पॉजिटिव और नेगेटिव चेक कर लेंगे। तो चलिए नेक्स्ट पेज पे आ जाते हैं, ऐड कर लेते हैं। Year one two three four five, तो पहले साल का इनफ्लो सर एक अड़तीस छह सौ बाईस, एक अड़तीस दूसरे साल का एक पच्चीस नौ सौ पैंसठ, तीसरे साल का तीन सौ एक इक्कीस
Double one double zero five
double one five zero, और प्लस पांचवें साल में एक और आ गया तीन लाख तीन लाख बहत्तर हजार,
जोड़ने में one double zero double one
plus कर दीजिए
one double zero double one seven
seven, यानी सर नहीं गलत बता रहे हो, हाँ ठीक है, दस lakh ten lakh eleven hundred seventy one, one thousand one hundred seventy one, ठीक है। यानी ये सर क्या है, ये इनफ्लो है। सेकेंड ईयर एक पच्चीस नौ सौ पैंसठ है, आपने गलत बता दिया मुझे, सही तो लिखा है भाई आप भी, अच्छा वो बता रहे थे। पीवीएफ कैसे निकाला, एकता का पूछना है पीवीएफ कैसे निकाला। ये देखिए पीवीएफ पहली क्लास से मैं बताता आया हूं इसको। वन डिवाइडेड बाय दस परसेंट था तो वन पॉइंट वन एक बार करोगे, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, पांच बार का निकालना था ये निकल जाएगा। क्वेश्चन में दे रखा है, आप देखिए क्वेश्चन में मैंने अंडरलाइन मार्क भी किया है, नहीं किया तो ये कर देते हैं। दस परसेंट का निकाल लिया, ठीक है ना। अब निकाल लेते हैं एनपीवी। एनपीवी सर एनपीवी क्या है? इनफ्लो कौन से वाला, present value minus outflow, present value inflow sir आपने बताया दस लाख माइनस में आउटफ्लो चेक करते हैं, नौ लाख रुपए टोटल है सर, पॉजिटिव आ गया। कितने? एक लाख ग्यारह सौ इकहत्तर, ये आ गया। तो sir project should be accepted, project को एक्सेप्ट कर लीजिए, लेकिन क्वेश्चन ने एक ट्विस्ट डाला, अगर हमारा साल्वेज वैल्यू कितना हो जाए तो बताइए सर, अगर साल्वेज वैल्यू दो लाख होगा सभी साल का इनकम बदल जाएगा। यानी ये क्वेश्चन फिर से क्या करना पड़ेगा, समझ रहे हो? पहले क्वेश्चन समझ में आया?
पहले बताइए, सेकंड वाला पार्ट आप खुद कर पाओगे क्या? मैं फिर भी बता देता हूँ सेकंड वाले पार्ट में क्या रहेगा। सेकंड वाले पार्ट में क्या रहेगा? क्वेश्चन ने कहा सर अगर हमारा साल्वेज वैल्यू दो लाख हो जाए, सर साल्वेज वैल्यू दो लाख होगा ना तो जिसकी वजह से नई मशीनरी का डेप बदल जाएगा, और जब डेप बदलेगा ना नई मशीनरी का तो आप समझ सकते हो, मैं इधर बता रहा हूं थोड़ा कि पंद्रह लाख होगा माइनस में दो लाख होगा और डिवाइडेड बाय फाइव होगा, that is क्या आ जाएगा दो लाख। तो पहले एक लाख पच्चीस हजार था, अब दो साठ हो गया, तो then incremental depreciation क्या आ जाएगा एक पैंतीस। तो जब आप सॉल्यूशन करेंगे ना सब कुछ सेम रहेगा, बस यहाँ डेप्रीशिएशन में एक पैंतीस एक पैंतीस एक पैंतीस हो जाएगा, आगे सब कुछ सेम रहेगा, लास्ट में एक पैंतीस एक पैंतीस एक पैंतीस ऐड हो जाएगा। एक जगह और चेंज होगा, आउटफ्लो भी हमारा चेंज हो जाएगा, क्योंकि साल्वेज वैल्यू कितना है हमारा, नहीं आउटफ्लो नहीं, आउटफ्लो तो यही रहेगा, इनफ्लो चेंज हो जाएगा टर्मिनल, जो हमने छह लाख पे निकाला है वो किस पे निकालेंगे, और टैक्स भी। मतलब कहने का मतलब है सर यहां तक कोई बदलाव नहीं है, इसके बाद सारी कैलकुलेशन स्टेप बाय स्टेप था तो चेंज होता जाएगा। फिर से आप क्या करेंगे, जो ये वाला प्रोसेस था सारे प्रोसेस को ऐड ऑन करेंगे, ऐड करने के बाद फिर फैसला लेंगे कि मशीनरी को एक्सेप्ट करना चाहिए रिजेक्ट। बताइए आप कर पाएंगे तो ठीक, नहीं तो अभी फटाफट हो जाएगा ये, कर लोगे ये, बिल्कुल सेम ही तो है। तो एग्जामिनर ने पूछा हुआ है, पहले मशीनरी का डिवाइडेड एटी होगा जैसे पहले था, आप फटाफट से नोट कर लीजिए। बिल्कुल न्यू लाइफ फाइव ईयर ही रहेगा। सभी बच्चे कह रहे हैं सर हम कर लेंगे, तो ये रहेगा आपका होमवर्क का पार्ट। करण सिंह का कहना है कि सर टर्मिनल का इनफ्लो समझा दो। करण इनफ्लो कौन से वाला, दो लाख होगा तब वाला बताऊं या अभी अभी वाला बताऊं? तो क्वेश्चन में कहता था कि मशीनरी को आप सोल्ड कर दोगे सर, और मशीनरी को सोल्ड करोगे छह लाख का, तो छह लाख का साल्वेज वैल्यू आएगा पांचवें साल में, तो पांचवें साल में छह लाख और पांचवें साल का पीवीएफ प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर, तो अल्टीमेटली आपके पास तीन लाख बहत्तर हजार रुपए आ जाएंगे इसके अकॉर्डिंग। लेकिन जब नई वाला मैंने दो वाला बोला तो दो से मल्टीप्लाई करोगे तो कुछ और आएगा।
देखो टेन ईयर के अंदर इसको कैसे देखना है, देखो टेन ईयर के अंदर क्या करा हुआ है, पहले तो थ्योरी थ्योरी है, थ्योरी की तो मैं क्वेश्चन में बात कर रहा हूँ या बाद में अलग से मैं बात करूँगा थ्योरी का। इसको तीन पार्ट में बांटा गया है टेन, टेन ईयर को, एक थ्योरी के पार्ट में बांट दिया है, एक प्रैक्टिकल के पार्ट में बांट दिया है और एक बांट दिया है आपका क्वेश्चन पेपर। सर ये कहने को टेन ईयर है, बच्चे समझते हैं सर टेन ईयर का मतलब सिर्फ दस साल का सवाल होता है, लेकिन दस साल का होता था। मैंने सारे असाइनमेंट अपडेट कर कर के कर कर के जो कि आपके बुक से और पिछले साल के ही क्वेश्चन उठा के आप आप देखेंगे सिर्फ मैं क्वेश्चन किसकी बात कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं सिर्फ capital budgeting के। कितने क्वेश्चन डाल दिए मैंने, थर्टी एट, तो ये तो अड़तीस साल का हो गया, तो थर्टी एट ईयर बोलेंगे हम इसे। थर्टी एट क्वेश्चन डालें सिर्फ capital budgeting के, जिसमें से हम सात आठ नौ पे चल रहे हैं, बाकी जब एक बार सारा हो जाएगा तो होमवर्क के लिए दिया जाएगा। तो इसके अंदर कहने को पास्ट ईयर के पेपर है, लेकिन मैंने बुक के फॉर्मेट में ही कर दिया है, सबके ज़्यादा ज़्यादा क्वेश्चन डाल दिए हैं। तो प्रैक्टिकल अप्रोच में जब जाके देखोगे तो आपको मिल जाएंगे वो सारे क्वेश्चन। और इनफैक्ट बीच बीच में मैं बुक के तो बता बताऊंगा ही, और ई बुक मैंने शायद अपलोड किया ही नहीं किया, एक बार देख लूँगा, और ई बुक तो आपको मिल जाएगा। आरपी रस्तोगी की जो सारे कॉलेज में लगा हुआ है वो बुक भी आपको मिल जाएगा ई बुक, इसके भी क्वेश्चंस। तो आपने अगर इसके क्वेश्चन कर लिए तो वो क्वेश्चन बहुत आसान आसान लगेंगे आपको। बच्चे ने बता भी दिया सेवेंटी नाइन पेज नंबर पे है। चलिए अगली क्लास के अंदर एक और न्यू पैटर्न के साथ आएंगे, और उस पैटर्न मान के चलो लास्ट पैटर्न होगा, फिर होमवर्क, होमवर्क में एक क्वेश्चन मिल गया है, और फिर भी मैं देख लूं कितने क्वेश्चन होमवर्क देने वाले हैं। अभी डाउट लेते हैं, रुक जाइए, अभी एक दिन और मत करिए होमवर्क, बाकी पिछला प्रैक्टिस करिए, मैं पीडीएफ अपलोड कर दूंगा इसमें, लेकिन पीडीएफ डाउनलोड नहीं होगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। हाँ मतलब बस ओपन कर सकते हो उसको। ऑनर्स की साक्षी मैं कल आपको बता दूंगा, कल वाली क्लास में। और मैनेजमेंट की क्लास आज भी अपलोड हुई, वैसे क्लास तो रिकॉर्ड हो गई है दो, शायद आज अपलोड हो जाएगी वो दोनों। और टाइमिंग का भी कुछ बच्चे पूछे थे सर मैनेजमेंट का फिक्स तो सात बजे का टाइमिंग है, कल सात बजे नहीं, कल नौ बजे की क्लास रखूँगा। मतलब आपका कल डे है टीटीएस में नौ बजे और एमडब्ल्यूएफ में सुबह सात बजे। मैं रेगुलर ही रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो मैं टाइमिंग भी बता ही रहा हूँ, जब रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो मैं उस टाइम लाइव आ जाऊँगा। प्लीज़ रिप्लाई कर दो सर, सब में कौन सी बुक है आपने पीडीएफ बनाई है? सर सबसे में कौन सी बुक है?